Jhansi का मढिया महादेव ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक हर तरीके से महत्वपूर्ण और हमेशा चर्चाओं में बने रहने वाला मढिया महादेव के पुनरुद्धार पर लगातार काम चल रहा है। इसके कॉरिडोर बनने की मांग उठ रही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके पुनरुद्धार की कहानी शुरू होती है कन्नौज जेल से? जी हाँ, साल 2013 में झांसी के विधायक रवि शर्मा के नाम एक चिट्ठी आई थी। ये चिट्ठी भेजी थी कन्नौज जेल में बंद एक कैदी मोहम्मद यूनुस ने। मोहम्मद यूनुस ने जेल से 20 सितंबर 2013 को यह चिट्ठी भेजी, जिसमें उसने लिखा कि किस प्रकार से मड़ियों पे लोगों का कब्जा है और उसने एक बेहद भावुक कर देने वाले तरीके से झांसी के विधायक रवि शर्मा से उम्मीद जताई कि आप इस मड़िया को दोबारा पुनरुद्धार करेंगे, अतिक्रमण मुक्त करेंगे। और सबसे कमाल की बात कि उस कैदी ने जेल में ही बंद रहते हुए ए फोर शीट्स की मदद से उन्हें जोड़ जोड़ कर एक नक्शा बनाया। इस नक्शे को देखकर हर कोई चौंक जाता है, क्योंकि जेल में बंद इस कैदी ने मढिया महादेव, उसके आसपास का पूरा क्षेत्र, लगभग चार से पाँच किलोमीटर के क्षेत्र को नक्शे पर दर्शा दिया गुलाबी रंग से। उसने यह भी मार्क कर दिया कि कहां-कहां पर मढ़िया थे, किसने अतिक्रमण किया है, कहां अतिक्रमण किया है। इस नक्शे में वो एक एक कुआं भी चिन्हित किया गया है जो पहले यहाँ थे,
हाथ का मैदान। क्लिक शुरू हो जाती है।
जिन्हें चौपड़ा कहा जाता था। ऐसी हर एक डिटेल इस नक्शे में दी गई है और इसके आधार पर ही अब मढिया महादेव कॉरिडोर बनने की योजना है।
कई लोग किसी संगत के वशीभूत होकर के या किसी अन्य कारणों से अपराध की दुनिया में तो प्रवेश कर जाते हैं, लेकिन वो वास्तविकता में होशियार लोग होते होंगे। यदि हम मोहम्मद यूनिस की बात करें तो मोहम्मद यूनिस को मेरा कोई बहुत परिचय नहीं था, लेकिन चूँकि मोहम्मद यूनिस का निवास उसी मढिया महादेव वाले मढ़िया मोहल्ले में ही था, तो उसका कहना इस चिट्ठी के माध्यम से ये था कि हमें हमारे पूर्वजों के द्वारा इस तरीके की जानकारी दी गई थी जो हम आज आपसे साझा कर रहे हैं। आप उस जेल में बंद निरुद्ध कैदी की आप राइटिंग, उस कैदी के द्वारा जेल में निरुद्ध रहते हुए पेपरों को जोड़ करके बनाए हुए नक्शा, ये सिद्ध करता है कि वो युवक तो मुस्लिम था, क्योंकि उसकी उस मढिया महादेव में बड़ी अगाध आस्था रही होगी। उसके मन में भी कहीं ना कहीं पीड़ा थी कि ये मड़िया मंदिरों को तोड़ करके एक समुदाय विशेष के लोग इन पर कब्जा करते चले जा रहे हैं। तो निश्चित रूप से आज वो व्यक्ति हमारे बीच में नहीं है, उसकी जेल में ही लोगों ने बताया हत्या कर दी गई थी, लेकिन मेरे मन में उसके प्रति बहुत आदर और सम्मान का भाव है।
तो आपने देखा कैसे 10 साल पहले एक मुस्लिम युवक ने कन्नौज जेल में बंद रहते हुए मढिया महादेव के पुनरुद्धार की कहानी लिख दी थी और आज मढिया महादेव पुनरुद्धार के पथ पर है। इसके कॉरिडोर बनने की मांग उठ रही है। news18 लोकल के लिए झांसी से शाश्वत सिंह की रिपोर्ट।